हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे lightingcontrollever के बारे में। फ्रेंड्स, ये लगभग आपको सभी एंट्री लेवल कार्स में ये एक ही जैसा देखने को मिलेगा और Alto, Alto K ten, Alto eight hundred में तो ये कॉमन ही है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इसमें तीन पोजीशन दिया गया है, ये ऑफ का है पहला पोजीशन, ये दूसरा और ये तीसरा। तो हम बारी बारी से बात करेंगे कि किसमें कैसे ये फंक्शन काम करता है, ठीक है। तो ये जो है, ये जो नॉब है वो Car के जो लाइट्स हैं उसको कंट्रोल करने के लिए है। तो अभी ये ऑफ पोजीशन पे है, मतलब कि जो भी लाइट्स हैं वो सब ऑफ रहेंगे, ठीक है। और जैसे ही हम इसे इस पे ले जाते हैं, ये आप देख रहे हैं सिंबल, तो इस पे ले जाने के बाद क्या होता है कि ये आपके गाड़ी के फ्रंट पोजीशन लाइट को, रियर टेल लैंप को, टेल लैंप के लाइट को, और यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का लाइट जो है इसको, और यहाँ म्यूजिक सिस्टम में जो लाइट्स है उसको, और यहाँ पे जो एसी का कंट्रोल है यहाँ पे इस लाइट को भी ऑन कर देता है। और फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो ये फॉग लाइट में, अभी तो फॉग लाइट ऑफ है, अगर इसे मैं प्रेस करूँगा तो ये फॉग लाइट भी ऑन हो गया। आप देख सकते हैं फ्रंट में ये फॉग लाइट ऑन हो गया, दिख रहा होगा आपको। और यहाँ एक बार और क्लिक करूँगा तो ये ऑफ हो गया, ठीक है। तो ये सब जो स्विचेज हैं इसमें ये लाइट ऑन हो जाता है। फ्रेंड्स, इन लाइट्स के साथ साथ ये गाड़ी के जो लाइसेंस प्लेट होता है गाड़ी का, उसमें जो लाइट लगा होता है ऊपर में, लाइसेंस प्लेट के जस्ट ऊपर में, तो उसके, उसको भी ये ऑन कर देता है, ठीक है। लेकिन जब आप इस पोजीशन पे रखते हैं तो ये आपके गाड़ी के हेडलाइट को ऑन नहीं करता है, ठीक है। तो हेडलाइट को ऑन करने के लिए क्या करेंगे, तो बस इस नॉब को एक बार और ये थर्ड स्टेप पे हमें चले जाना है। तो ये आप देख सकते हैं गाड़ी का हेडलाइट जो है वो भी यहाँ पे ऑन हो गया, ठीक है। आप यहाँ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में देख सकते हो ब्लू कलर का लाइट जल गया। अभी ये गाड़ी हाई बीम पे है, आप देख सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो हाई बीम पे है तो वो लाइट वहाँ पे इंडिकेट हो रहा है। और मैं इसे लो बीम पे डालूंगा तो लो बीम में ये जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में वो जो ब्लू लाइट था वो नहीं जलेगा, क्योंकि लो बीम में वो नहीं जलता, वो हाई बीम में जलता है। और ये देखिए गाड़ी जो है सो लो बीम में हो गया। यहाँ से मैं हाई बीम करता हूँ, देखिए ये हाई बीम, लो बीम, और ये जो है अभी लो बीम में है। और लो बीम में आने के बाद आप इसे ऊपर करेंगे तो इस तरह से आप पास लेने के टाइम इसे इस तरह से आप आ, कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार और देखिए, ये हाई बीम हो गया, ये लो बीम हो गया, और ये पास लेने के लिए, ठीक है, और ये ऑफ। और जब पास लेना हो तो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप इस लाइट्स को ऑन करके ही पास ले, आप डायरेक्ट भी यहाँ से ऐसे इस तरह से पास ले सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं फ्रंट के पोजीशन लाइट को और रियर के टेल लैंप को दिखा देता हूँ कि वो यहाँ पे ऑन होने के बाद वो, ये देखिए, ये छोटा वाला जो बल्ब होता है ये पोजीशन लाइट है और ये जो है ऑन हो जाता है यहाँ पे फ्रंट में, फ्रंट पोजीशन लाइट। और यहाँ आप लोग देख सकते हैं ये रियर में जो टेल लैंप होता है ये। तो फ्रेंड्स ये क्या करता है आपके गाड़ी के फ्रंट पोजीशन लाइट को और रियर में जो टेल लैंप है उसको ऑन कर देता है। और जैसे ही आप इसे यहाँ ले जाते हैं तो ये आपके फ्रंट हेडलाइट को भी ऑन कर देता है और जो भी इंस्ट्रूमेंट लाइट या जो भी आपका लाइट अभी मैं दिखाया था वो सब भी ऑन रहता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप इस बात का ध्यान रखें कि हाई बीम या लो बीम जो है डायरेक्ट बैटरी पे उसे मतलब बिना इंजन ऑन किए जो है सो यहाँ से ऑन करने पे वो बहुत जल्दी बैटरी को ड्रेन करता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब हम देखेंगे कि टर्न सिग्नल इंडिकेटर को कैसे एक्टिवेट डीएक्टिवेट करते हैं। फ्रेंड्स जैसे आपको गाड़ी को टर्न करना है तो आप यहाँ से राइट साइड टर्न लेने वाले हैं तो राइट साइड का टर्न सिग्नल इंडिकेटर ऑन किए तो यहाँ देखिए राइट साइड इंडिकेटर का ब्लिंक कर रहा है। तो आप टर्न करने के लिए ऑन किए गाड़ी को, फिर आप क्या किए अपना जो गाड़ी का स्टेयरिंग है आप उसको, एक मिनट में इग्निशन ऑन कर देता हूँ, इंजन ऑन कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप गाड़ी के स्टेयरिंग को पूरा राइट जैसे आप टर्न ले लिए, फिर आपने स्टेयरिंग को वापस अपने जगह पे लाए तो ये ऑटोमेटिकली डीएक्टिवेट हो जाता है। ये जो टर्न सिग्नल इंडिकेटर, एक बार और मैं करके दिखा देता हूँ। आप लेफ्ट टर्न लिए अगर, और देखिए वहाँ पे ग्रीन कलर का लाइट लेफ्ट साइड इंडिकेटर का देखिए आगे वहाँ वॉल पे हल्का हल्का दिख रहा होगा आपको, ब्लिंक कर रहा है। तो आप लेफ्ट में गाड़ी को टर्न कर लिए और फिर जैसे ही वापस आप लाएंगे देखिए वो ऑफ हो गया, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है, जैसे आपको नॉर्मली लेन चेंज करना है तो वहाँ पे आप अगर इंडिकेटर देते हैं लेन चेंज करने के लिए तो स्टीयरिंग बहुत ज़्यादा आपका टर्न नहीं होता है लेन चेंज करते समय, तो ये ऑफ नहीं होगा, तो आप इसे मैनुअली ऑफ करना पड़ेगा आपको, ठीक है। आप इसे मैनुअली ऑफ कर सकते हैं। ये जो आप देख रहे हैं तो ये जो है हेडलाइट को आपका जो ये आगे का जो हेडलाइट है उसको एडजस्ट करने के लिए, ठीक है। जैसे अभी ये जीरो पे है, यहाँ आप देख सकते हैं ये अभी जीरो पे है, और मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैंने हाई बीम ऑन, ऑन कर दिया और यहाँ से मैं इसे एडजस्ट करूँगा, देखिएगा आप, पता उतना नहीं चलेगा।
पता नहीं चलेगा उतना, लेकिन यहाँ से ये आप एडजस्ट कर सकते हैं लोड कैपेसिटी के हिसाब से। तो फ्रेंड्स, ये जो है, ये वाला जो आप देख रहे हैं, ये आप गाड़ी में लोड कैपेसिटी के हिसाब से आगे का जो हेडलाइट है उसे आप एडजस्ट कर सकते हैं नाइट के टाइम में, ठीक है।
तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.